नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं YouTube channel Sarkari Job News और मैं हूं Sanmay Prakash. ये video है Daily Current Affairs और इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट है फैसले किसके, तो चुनाव आयोग के। तो देश में अब छः National political party बची है। ओके, पहले आठ थी, अब कम हो गई है। आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय दर्जा मिल गया है, तीन दलों का राष्ट्रीय दर्जा छीन लिया गया है। तो कई सारे क्वेश्चन बनते हैं इस पर। नेशनल और Regional Party के नियम क्या हैं, पॉलिटिकल पार्टी को जो एक दर्जा मिलता है राष्ट्रीय क्षेत्रीय, तो उससे क्या फ़ायदा होता है उनको, भारत में कितने तरह की पॉलिटिकल पार्टी होती हैं और उनके नियम क्या हैं, किन दलों के पास नेशनल पार्टी का दर्जा है, यानी कौन-कौन जो छः दल हैं वो कौन-कौन से हैं, किन दलों के पास Regional Party का दर्जा है, कुछ नए Regional Party मतलब उनको दर्जा दिया गया है कुछ दलों को, कुछ का Regional Party का दर्जा छीन लिया गया है। तो इससे रिलेटेड कई सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जामिनेशन में काम आएंगे और अगर एग्जामिनेशन नहीं भी दे रहे हैं तो भी ये सब जानकारी होनी चाहिए। और भी मुद्दे हैं, कई और टॉपिक हैं, उस पर भी चर्चा करेंगे दोस्तों। तो शुरू करते हैं। और ये न्यूज़ देख रहे हैं आप कि ये फैसला हुआ है Election commission ऑफ इंडिया का। कब फैसला किया है? तो ये टेंथ अप्रैल को हुआ है, इवनिंग को, देर शाम दस अप्रैल को। तो शुरू करते हैं दोस्तों और पहला क्वेश्चन लेते हैं इससे रिलेटेड। भारत निर्वाचन आयोग यानी Election commission ऑफ इंडिया ने किस राजनीतिक दल को अप्रैल 2023 में राष्ट्रीय दल का दर्जा दिया है, यानी नेशनल पार्टी का दर्जा दे दिया? आंसर का इसका आप, यानी आम आदमी पार्टी। ठीक है, तो उसको नेशनल पार्टी का दर्जा मिल गया है। और जो शर्तें होती हैं चुनाव आयोग के अनुसार नेशनल पार्टी का दर्जा पाने के लिए, तो सब शर्तें पूरी कर ली और उसके बाद ये दर्जा मिल गया है। क्या क्या शर्तें होती हैं ये आगे मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, कुछ क्वेश्चन ले लेते हैं। तो आम आदमी पार्टी उसके जो चीफ होते हैं उसके उस, उस पद का नाम होता है नेशनल कन्वेनर, राष्ट्रीय संयोजक। ठीक है, तो वो है अरविंद केजरीवाल। ठीक है, तो आम आदमी पार्टी उसके दिल्ली में पूर्ण बहुमत की सरकार है, पंजाब में पूर्ण बहुमत की सरकार है, गोवा में अच्छी खासी सीट मतलब दो सीटें ली हैं और six point seven seven percent वहाँ चुनाव में वोट मिला था। गुजरात में twelve point nine one percent vote मिला था, पाँच सीटें मिली थी। तो इस तरीके से उसका जो क्राइटेरिया है नेशनल पार्टी का वो प्राप्त कर लिया और ये मिल गया दर्जा। ठीक है, आ, इन सब के बारे में मैं और डिटेल बताऊंगा कि क्या पार्टी का, पॉलिटिकल पार्टी का नियम क्या है वगैरह वगैरह। तो कुछ क्वेश्चन लेते हैं पहले, और भी क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन होगा, देश में कितने राष्ट्रीय राजनीतिक दल हैं, यानी National political party कितने हैं? तो पता ही होगा आपको, छः हैं, मैंने पहले ही बता दिया था आपको। इससे रिलेटेड अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त राजनीतिक दलों का नाम बताएं। कौन-कौन से ऐसे पॉलिटिकल पार्टी है जिनको National political party का दर्जा मिला हुआ है, तो इनमें से कौन है? ये सब ऑप्शन है, इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए। तो आंसर होगा डी, यानी कौन-कौन से, BJP, Indian National Congress, BSP, CPIM, NPP और आप।
तो ये छः पॉलिटिकल पार्टी अब देश में हैं जिनको राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा है। देखिए, अप्रैल से पहले, यानी अगर हम कहेंगे तो 10 अप्रैल से पहले देश में आठ National party थी, लेकिन चुनाव आयोग ने तीन National party का स्टेटस वापस ले लिया और एक को, एक नई पार्टी को नेशनल स्टेटस दे दिया, जिसे आम आदमी पार्टी। तो इसलिए ये संख्या छः हो गई है, ठीक है। तो इन सब के बारे में बताते हैं, फिर आगे अगले क्वेश्चन में बताएंगे कि किन किन का दर्जा वापस ले लिया गया है। तो भारतीय जनता पार्टी, ठीक है, ये राष्ट्रीय पार्टी है, पहले से है और इसके चीफ हैं जयप्रकाश नड्डा, जेपी नड्डा, और यहाँ पर प्रेसिडेंट कहलाता है, जो मुख्य पद होता है वो। दूसरी पार्टी है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, आईएनसी, इंडियन नेशनल कांग्रेस, जिसको कांग्रेस भी कहते हैं, तो उसके प्रेसिडेंट हैं मल्लिकार्जुन खड़गे। अगली पार्टी है बहुजन समाज पार्टी यानी बीएसपी, उसकी अध्यक्ष मायावती हैं। अगला, अगली जो पार्टी है वो है माकपा यानी CPIM, communist party of India Marxist, तो उसके जो चीफ का पद होता है वो सेक्रेटरी जनरल होता है और सीताराम येचुरी वो उसके चीफ हैं, महासचिव हैं। अगला है एनपीपी यानी नेशनल पीपुल्स पार्टी और इसके जो चीफ हैं वो है कॉनराड संगमा और उसका चुनाव चिन्ह आप देख रहे हैं, ठीक है। तो मेघालय के मुख्यमंत्री भी हैं ये। अगला नाम है आम आदमी पार्टी, उसके चीफ अरविंद केजरीवाल हैं और नेशनल कन्वेनर कहा जाता है चीफ को यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। चुनाव आयोग ने अप्रैल 2023 में किन राजनीतिक दलों से राष्ट्रीय दल का दर्जा वापस ले लिया, छीन लिया? कौन कौन से दल हैं इसमें से, इसमें से कौन कौन से हैं? इसका आंसर होगा ए यानी टीएमसी, एनसीपी और सीपीआई, ठीक है। तो ये तीनों रहे। पहला है तृणमूल कांग्रेस, उसकी अध्यक्ष कौन है? ममता बनर्जी, ठीक है। दूसरा है नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी यानी एनसीपी, उसके चीफ हैं शरद पवार, ठीक है। और तीसरी पार्टी है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया यानी सीपीआई, उसके चीफ हैं डी राजा, जो सेक्रेटरी जनरल कहे जाते हैं उसमें, ठीक है। तो सीपीएम और सीपीआई में फ़र्क है, ओके। सीपीएम जिसको राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिला है या फिर उसको कहते हैं सीपीआईएम, और ये है सीपीआई जिसका दर्जा वापस ले लिया गया है, ठीक है। कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और जो भी बता रहा हूं मैं उसका पूरा PDF इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। और अगर आप पिछले एक साल और अगले एक साल के तमाम current affairs के PDF प्राप्त करना चाहते हैं, weekly, monthly, quarterly, yearly, तो उसके लिए मेंबरशिप है, बहुत मामूली सी रकम है और डिस्काउंट भी चल रहा है इसमें। एक साल के मेंबरशिप में क्या क्या मिलता है आपको? PDF current affairs का मिलता है, साथ में mock test दे सकते हैं आप, डेली का mock test भी होता है, आज के भी mock test अवेलेबल है Sarkari Job News के ऐप पर, डेली, वीकली और monthly mock test है current affairs के। इसके अलावा test series है तमाम एग्जामिनेशन के तमाम सब्जेक्ट है अलग अलग, जैसे यूपीएससी हो गया, UPPSC हो गया, BPSC हो गया, एसएससी के कई सारे एग्जामिनेशंस हैं, जैसे एमटीएस है, सीजीएल है, उन सब के टेस्ट सीरीज अवेलेबल है तमाम तरह के। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना, आपको बहुत काम आएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। चुनाव आयोग ने किन राजनीतिक दलों से क्षेत्रीय दल का दर्जा वापस ले लिया? Regional Party का जो दर्जा था उनको वो वापस ले लिया है। तो कौन सी ऐसी पार्टी है इनमें से? इसका आंसर होगा उपरोक्त सभी, इन सभी का दर्जा वापस ले लिया गया है। एक बात मैं यहाँ पर क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जो राजनीतिक दल हैं उनका नेशनल दर्जा तो एक होता है, ठीक है, राष्ट्रीय स्तर पर, लेकिन रीजनल जो दर्जा है ना, Regional Party का जो स्टेटस है वो एक पार्टी को कई राज्यों में मिल जाता है, ठीक है। किसी का जैसे इससे पहले आम आदमी पार्टी जो है ना उसको चार राज्यों में उसको Regional Party का दर्जा था, क्योंकि उसने अपना क्राइटेरिया पूरा कर लिया तो उसको नेशनल पार्टी का दर्जा मिल गया। तो उसी तरीके से Regional Party का भी मतलब दर्जा प्राप्त करने के लिए ना जो नियम है अगर वो पालन नहीं किया गया, उतनी सीटें या उतना वोट नहीं मिला तो वापस ले लिया जाता है, ठीक है। अब क्या नियम है उसके आगे मैं बताऊंगा, लेकिन पहले ये देख लें कि इन सब के बारे में जिनका जो दर्जा है वो छीन लिया गया है। तो कौन-कौन से हैं? उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय लोकदल यानी आरएलडी, जयंत चौधरी उसके चीफ हैं। पश्चिम बंगाल में रिवोल्यूशनरी सोशलिस्ट पार्टी यानी आरएसपी, आंध्र प्रदेश में भारत राष्ट्र समिति यानी बीआरएस। हालांकि बीआरएस को तेलंगाना में क्षेत्रीय दल का दर्जा प्राप्त है, ठीक है। इससे पहले उसको आंध्र प्रदेश में भी क्षेत्रीय दल का दर्जा था, लेकिन अब वो सिर्फ और सिर्फ तेलंगाना तक सिमट गई है। अगला नाम है पार्टी का मणिपुर में, मणिपुर में पीपल्स डेमोक्रेटिक अलायंस यानी पीडीए। अगली पार्टी है पुदुचेरी में पट्टाली मक्कल काची यानी पीएमके। अगला है मिजोरम में पार्टी है मिजोरम पीपल्स कॉन्फ्रेंस यानी एमपीसी, ओके। और ये माना जा रहा है कि इन सब जो राजनीतिक दलों का जो क्षेत्रीय दर्जा है वो वापस होने पर अब उनसे जो उनका चुनाव चिन्ह है, जो रिजर्व रहता है उस राज्य में, तो वो छीन सकता है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। चुनाव आयोग ने अप्रैल 2023 में किन्हें यानी किन पार्टियों को क्षेत्रीय दल का दर्जा दिया? राज्यवार बताएं कौन कौन से हैं। आंसर का उपरोक्त सभी। लोक जनशक्ति रामविलास ये नागालैंड में मिला है इसे, टिपरा मोथा पार्टी को त्रिपुरा में, मेघालय में voice of the people's party को, ठीक है, तो इन तीन को मिला है। लोक जनशक्ति रामविलास ये रीजनल स्टेटस है बिहार में भी, लेकिन अब इसको नागालैंड में भी रीजनल जो पार्टी का है स्टेटस वो मिल गया है, ठीक है, महत्वपूर्ण बात। अब ये देख लेते हैं हम लोग कि राजनीतिक पार्टी के नियम क्या हैं।
तो देखिए, किसी राजनीतिक पार्टी को इन तीन में से कोई एक शर्त पूरी करनी पड़ती है, तभी उनको राष्ट्रीय दल का दर्जा मिलता है। क्या क्या है? तो पहली शर्त यह है कि पार्टी को कम से कम चार राज्यों में सिक्स परसेंट वोट हासिल हुआ हो, एक शर्त, ठीक है। दूसरी शर्त क्या है? लोकसभा में जो टोटल सीट है उसका टू परसेंट मतलब कि ग्यारह सीटें जीती हों और ये कम से कम तीन राज्यों से आई हो। मतलब यह हुआ कि जीती हुई जो सीटें हैं वो अलग-अलग राज्य से होनी चाहिए और टोटल संख्या ग्यारह होनी चाहिए। तीसरी शर्त क्या है? पार्टी को चार राज्यों में क्षेत्रीय दल का दर्जा मिला हुआ हो। तो तीन में से कोई भी एक अगर शर्त कोई पॉलिटिकल पार्टी पूरा कर लेती है तो उसे राष्ट्रीय दर्जा मिल जाता है। जैसे कि आम आदमी पार्टी, तो उसे चार राज्यों में क्षेत्रीय दल का दर्जा मिला हुआ था और भी मतलब उसको सिक्स परसेंट सीट को का भी उसको मतलब उतने वोट भी हासिल हो चुके थे, इसलिए उसे मिल गया। और जो तीन पार्टियां हैं जिसके जिसका दर्जा वापस ले लिया गया है, तो वो इन सब में से कोई भी जो शर्त है वो पूरी नहीं कर रही थी। अब सवाल ये है कि राष्ट्रीय पार्टी को क्या फ़ायदा मिलता है, क्यों स्टेटस होना चाहिए? तो देखिए, राष्ट्रीय पार्टी अपना सिंबल यानी चुनाव चिन्ह जो है वो देश भर में सुरक्षित कर सकती है, उसका सुरक्षित हो जाता है। जैसे अब आम आदमी पार्टी का जो झाड़ू है चुनाव चिन्ह, ये देश में किसी और को नहीं मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा जैसे अगर हम बीजेपी की बात करेंगे तो कमल है, कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस, उसका पंजा है, हाथ छाप, तो ये सब जो सिंबल है वो दूसरों को नहीं मिलेगा। राष्ट्रीय पार्टी जो है ना, चुनाव प्रचार में अधिकतम चालीस स्टार प्रचारक रख सकती है और इनके यात्रा को उम्मीदवार के चुनाव खर्च में नहीं जोड़ा जाता है, ठीक है, पार्टी के चुनाव खर्च में जोड़ा जाता है उसको, क्योंकि आपको पता होगा कि जो तमाम जो मतलब कि चुनाव जब होते हैं तो वो एक सीमित खर्च ही करना होता है, नियम होता है हर उम्मीदवार को। तो अगर राष्ट्रीय दर्जा मिला हुआ है और स्टार प्रचारक की लिस्ट में अगर कोई व्यक्ति शामिल है तो वो जब चुनाव प्रचार करने जाएगा उसके लिए, उस उम्मीदवार के लिए, तो उसके खर्चे में वो नहीं जुड़ेगा, तो इससे फ़ायदा मिलता है। और क्या-क्या फ़ायदे हैं? तो राजधानी दिल्ली में राष्ट्रीय पार्टी को सब्सिडी दर पर पार्टी अध्यक्ष और पार्टी कार्यालय के लिए, ऑफिस के लिए एक सरकारी बंगला किराए पर मिलता है। अच्छा खासा बंगला किराए पर मिल जाता है वहाँ पर ऑफिस चलाने के लिए, ओके। और जो आम चुनाव होते हैं उसमें राष्ट्रीय पार्टी को आकाशवाणी यानी रेडियो पर प्रसारण और जो सरकारी टेलीविज़न है उस पर अपनी बातें बोलने के लिए मौका मिलता है, ठीक है। राष्ट्रीय पार्टी को नामांकन दाखिल करने के लिए सिर्फ एक प्रस्तावक की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन अगर दूसरी पार्टियां हैं तो उसको दो प्रस्तावक चाहिए।
जबकि अनरिकॉग्नाइज्ड जो पार्टी है और निर्दलीय पार्टी है उसको पाँच प्रस्तावक होने चाहिए। तो ये फ़र्क है। ओके, अच्छा, भारत में पॉलिटिकल पार्टी कितने हैं, मतलब किस तरह के हैं, कितने कैटेगरी हैं और क्या करना होता है पॉलिटिकल पार्टी बनाने के लिए? तो देखिए, भारत में राजनीतिक दल को चुनाव आयोग में जाकर वहाँ रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है। भारत में कोई भी चुनाव लड़ सकता है और पॉलिटिकल पार्टी बना सकता है। भारत में टोटल two thousand eight hundred fifty eight political पार्टियां हैं। कितने? Two thousand eight hundred fifty eight. तो इतने पॉलिटिकल पार्टियां हैं देश में, भारत में। और यहाँ एक और बात बता देना चाहता हूँ कि देश में जो पॉलिटिकल पार्टी होती है वो तीन तरह की होती है। एक होती है गैर मान्यता प्राप्त दल, तो उसे भी चुनाव आयोग में रजिस्टर्ड कराना पड़ता है, लेकिन इनको मान्यता नहीं मिली होती है और ये नई होती है या इन्हें बहुत कम वोट मिले होते हैं, जिससे कि इनको दर्जा कोई मतलब गैर मान्यता प्राप्त दल के रूप में रजिस्टर किया जाता है। ठीक है, क्षेत्रीय दल दूसरा होता है जिनको चुनाव आयोग से राज्य स्तर पर पार्टी का दर्जा मिला हुआ हो, और भारत में ऐसी 59 पार्टियां हैं। और National party मैंने बताई आपको, जिनको National party का दर्जा मिला हुआ हो। तो ये एक इंपॉर्टेंट बातें थी जो आपने जाना और एग्जामिनेशन के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, तो इसे शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने तमाम दोस्तों को। और अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं, वो भी महत्वपूर्ण है। और हाँ, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को ज़रूर करें, साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि डेली हम लोग वीडियो लेके आते हैं current affairs का। तो अगला क्वेश्चन होगा, टी ट्वेंटी क्रिकेट में किस खिलाड़ी ने सर्वाधिक हैट्रिक यानी चार बार लेने का रिकॉर्ड बनाया? आंसर होगा राशिद खान। आपको पता है कि आईपीएल अभी चल रहा है, तो उसी में ये हैट्रिक लगाए हैं राशिद खान ने। वो कहाँ के, किस देश के खिलाड़ी हैं? तो अफगानिस्तान के खिलाड़ी हैं। और इंडिया में वो आईपीएल के किस टीम से खेल रहे हैं, किस टीम के साथ? तो वो गुजरात टाइटंस के लिए खेल रहे हैं, कार्यवाहक कप्तान हैं, एक अच्छे स्पिनर हैं। तो उन्होंने 9 अप्रैल को केकेआर के खिलाफ अहमदाबाद में जो खेला गया था मैच आईपीएल का, उसमें ये उपलब्धि हासिल की है। ठीक है, महत्वपूर्ण बात ये रही। और फोटोग्राफ ये रहा इनका, राशिद खान का। आईपीएल अभी चल रहा है, मैच चल रहा है, और उस पर जो भी फाइनल मैच, फाइनल रिजल्ट आएगा फाइनल मैच के बाद, तो उस पर बहुत सारे क्वेश्चंस बनेंगे जो आपको मैं बताऊंगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, दुनिया का पहला एशियाई किंग जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र यानी JCBC तो भारत के किस राज्य में बना है? आंसर होगा उत्तर प्रदेश। ठीक है, JCBC full form क्या है? Jatayu conservation and breeding centre. Okay, तो ये क्यों बनाया जा रहा है, सवाल ये है। बनाया इसलिए जा रहा है कि गिद्ध जो है ना वो विलुप्त हो रहे हैं, जटायु यानी गिद्ध, तो उनकी प्रजाति को संरक्षित करने के लिए ये जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र स्थापित किया जा रहा है। ओके, गिद्ध जो है वो हमारे पर्यावरण को बहुत साफ करने में बहुत बड़ा योगदान देते हैं। ठीक है, जो कोई भी शव पड़ा हुआ है अगर मवेशी का, तो उसे खाकर और उसे साफ करने का काम करते हैं। तो प्रकृति में बहुत बड़ा योगदान गिद्धों का है। तो टाइम्स ऑफ इंडिया की न्यूज़ भी देख रहे हैं आप, और इसका उद्घाटन जल्द ही चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ करेंगे। तो यहाँ पर सवाल उठता है कि उत्तर प्रदेश में कहाँ पर बन रहा है या बन चुका है, तो गोरखपुर में। गोरखपुर जो वहाँ का वन्य क्षेत्र है उसमें 1.5 हेक्टेयर क्षेत्र में इसको बनाया जा रहा है, बन चुका है लगभग, और 15 करोड़ रुपए की लागत आई है। तो इसमें गिद्धों के लिए पिंजरे वगैरह भी बनाए जा रहे हैं, बीमार गिद्धों के लिए अस्पताल बनाया जा रहा है, और वहाँ पर इंक्यूबेशन सेंटर भी बनाया जा रहा है, यानी गिद्धों के जो अंडे हैं उनको सेने का काम और उससे उसके बच्चे निकालने का ये काम वहाँ पे किया जाएगा। और उद्देश्य यही है कि जो गिद्ध हैं उनको, उनकी आबादी को बनाए रखा जाए और यहाँ जो प्रजनन कराना उद्देश्य है, और उसके बाद फिर उसको जंगल में छोड़ दिया जाए, ये है। ठीक है, पंद्रह साल की ये योजना है और कम से कम चालीस गिद्धों को यहाँ पर पाला जाएगा। ओके, तो एशियाई किंग गिद्ध जो है ना वो उत्तर भारत में पाया जाने वाला एक पक्षी है। उत्तर प्रदेश में गोरखपुर में ये हो रहा है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, गवर्नर कौन है? तो आनंदीबेन पटेल, राजधानी लखनऊ। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी पुरस्कार यानी इंटरनेशनल स्टैटिस्टिक्स अवार्ड 2023 उसके विजेता कौन है? आंसर होगा सी आर राव यानी कल्याणपुरी राधाकृष्ण राव। न्यूज़ देख रहे हैं आप मेरे बगल में, और ये भारतीय अमेरिकी गणितज्ञ और सांख्यिकीविद हैं। ये जो है ना इंटरनेशनल स्टैटिस्टिक्स प्राइज़, इसको 2016 में स्थापित किया गया था और ये दुनिया में काफ़ी प्रसिद्ध है ये अवार्ड, और किसी एक व्यक्ति को हर दो साल में दिया जाता है। तो महत्वपूर्ण बात ये रही। ठीक है, और कौन देता है ये अवार्ड? तो ये वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स कांग्रेस, उसके द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है। अगला क्वेश्चन, विश्व पार्किंसंस डे कब मनाया जाता है? आंसर होगा 11 अप्रैल को। और इस बार की थीम क्या है? टेक सिक्स फॉर पीडी। क्या है? टेक सिक्स फॉर पीडी, ये है थीम। और इसका मतलब क्या हुआ कि हर छः मिनट पर एक पीडी यानी पार्किंसंस डिजीज़ को डायग्नोस किया जाता है। और ये हालांकि ये आंकड़ा अमेरिका का है, लेकिन ये थीम रखा गया। क्या थीम है? Take six for PD. PD का मतलब हुआ पार्किंसंस डिजीज। ठीक है, टेक सिक्स फॉर पीडी।
ओके, तो पार्किंसंस डिजीज़ क्या होता है? आमतौर पर उसमें मरीज जो है ना वो भुलक्कड़ हो जाता है, भूल जाता है। तो और ये जो दिवस है क्यों मनाया जाता है? तो लंदन के डॉक्टर थे डॉक्टर जेम्स पार्किंसंस, तो उन्होंने ही इसके लक्षण ढूंढे थे और इसके बारे में पूरा विस्तार से ब्यौरा दिया था कि ये पार्किंसंस डिजीज़ है जिसकी वजह से आदमी को भूलने की बीमारी है। ठीक है, तो उन्हीं का जन्मदिन होता है इस दिन यानी 11 अप्रैल को, तो इसलिए ये दिवस इसी दिन मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस यानी नेशनल सेफ मदरहुड डे कब मनाया जाता है? आंसर होगा 11 अप्रैल को। ये दिन राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, उनकी पत्नी कस्तूरबा गांधी की जयंती होती है इस दिन। ओके, तो 2003 में वाइट रिबन अलायंस की पहल पर भारत सरकार ने इसको घोषित किया हुआ था। ठीक है, तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट current affairs. कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं आप, और एक ही रिक्वेस्ट है, पसंद आया तो लाइक बटन दबाइए और शेयर कर दीजिए तमाम मित्रों को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये कंटेंट पहुंच सके, सबका भला हो सके जो भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं उन सबको। और हाँ, मेंबरशिप है आप सबके लिए, देखना जरूर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और PDF डाउनलोड कर लेना, और आज का जो mock test है देना मत भूलना। यूट्यूब चैनल Sarkari Job News है, आप देख रहे हैं वीडियो, और उसी का ऐप है Sarkari Job News का, वहाँ पर। ओके, चलिए अब कल मिलते हैं सुबह सात बजे।